नमस्कार दोस्तों, अनिका क्लासेस पटना में आपका स्वागत है। आज बिहार एसएससी का पचहत्तर क्वेश्चन का जो है एमसीक्यू लेकर के आया हूँ, जिसमें विथ डिस्कशन हम आपको बताएंगे, जो जिसका एग्ज़ाम तेईस एंड चौबीस तारीख को है। अगर इस सेट में उनका साठ नंबर के आसपास अगर आता है तो वह जो है बिहार एसएससी के लिए क्वालिफाई अपने आप को समझेंगे। तो आज का पहला प्रश्न देखेंगे, राष्ट्रीय राजमार्ग योजना कब शुरू की गई थी? तो उन्नीस सौ पंचानवे में जो है राष्ट्रीय राजमार्ग योजना की शुरुआत की गई थी। राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल लंबाई देश की कुल सड़कों की लंबाई का दो परसेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पीली क्रांति किससे संबंधित है? तो पीली क्रांति का संबंध जो है तिलहन से है, और वही नीली क्रांति का संबंध जो है मछली उत्पादन से है। क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे, भारत में उत्पादित की गई कितने परसेंट कॉफ़ी निर्यात की जाती है? तो यह जो है दस परसेंट कॉफ़ी का निर्यात किया जाता है। कॉफ़ी उत्पादन देशों में ब्राज़ील जो है प्रथम नंबर पे है। वही भारत में अगर बात की जाए तो भारत में सर्वाधिक कॉफ़ी का उत्पादन कर्नाटक राज्य करती है। क्वेश्चन नंबर चार देखेंगे, दुर्गापुर इस्पात कारखाना किसकी सहायता से स्थापित किया गया था? तो इसकी स्थापना जो है इंग्लैंड की सहायता से किया गया था। द्वितीय पंचवर्षीय योजना में भिलाई, दुर्गापुर और राउरकेला लौह इस्पात कारखाना की स्थापना की गई थी। क्वेश्चन नंबर पाँच देखेंगे, किस वर्ष बजट में जीएसटी का पहली बार जिक्र किया गया था? तो यह जो है दो हज़ार छः सात में जो है पहली बार जीएसटी का जिक्र किया गया था। भारत में जो है जीएसटी जीएसटी की स्थापना जो है एक जुलाई 2017 को की गई थी। क्वेश्चन नंबर छः देखेंगे, राष्ट्रीयकरण से पहले स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का नाम क्या था? तो इसका नाम इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया था। इसकी स्थापना जो है 1921 में की गई थी। क्वेश्चन नंबर सात देखेंगे, हम किस पंचवर्षीय योजना के अंत में हैं? तो हम जो है बारहवीं पंचवर्षीय योजना 2017 तक चलने वाली थी, लेकिन बीच में नीति आयोग की स्थापना कर दी गई थी, इसलिए इस क्वेश्चन को आप ध्यान से देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर आठ देखेंगे, रेलवे आधारित संरचना के लिए इस समय विदेश प्रत्यक्ष निवेश की सीमा क्या है? तो इसकी सीमा जो है हंड्रेड है। क्वेश्चन नंबर नौ देखेंगे, यह किसी देश के व्यक्तियों की आय विषमता ज्ञात करती है। तो लॉरेंज वक्र जो है किसी देश के व्यक्तियों की आय विषमता का ज्ञात की जाती है। क्वेश्चन नंबर दस है, बैंक नोट प्रेस कहाँ है? तो बैंक नोट प्रेस जो है देवास में है। वहीं बात की जाए इंडिया सिक्योरिटी प्रेस जो है नासिक में है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखेंगे, जनसंख्या की दृष्टि से चार बड़े शहर, चार बड़े राज्य में से यह नहीं है। तो चार बड़े राज्य में बिहार, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र ये तीनों हैं, जबकि तमिलनाडु नहीं है। या तमिलनाडु जो है पाँचवें स्थान पे आता है। वही बात की जाए उत्तर प्रदेश पहले स्थान पे है, महाराष्ट्र दूसरे स्थान पे है, बिहार तीसरे स्थान पे है और चौथे स्थान की अगर बात की जाए तो वह जो है पश्चिम बंगाल है। क्वेश्चन नंबर बारह देखेंगे, निम्न में से किसकी प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है? तो यह जो है बिहार का है। क्वेश्चन नंबर तेरह देखेंगे, भारत में सुपर कंप्यूटर जो पहले विकसित किया गया था उसका नाम परम आठ हज़ार था। क्वेश्चन नंबर चौदह देखेंगे, भारत में फोर जी सेवा का प्रारंभ कब किया गया था? तो भारत में फोर जी सेवा का प्रारंभ जो है 2012 में कर दिया गया था। वही बात करें कि दक्षिण कोरिया, जापान और अमेरिका यह तीन देश ऐसे हैं जो फाइव जी सेवा का प्रारंभ जो है वहाँ कर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखेंगे, यूके ब्रिटेन का शेयर मूल्य सूचकांक है। तो ब्रिटेन का शेयर मूल्य सूचकांक जो है F T S E hundred है। क्वेश्चन नंबर सोलह देखेंगे, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के प्रथम भारतीय governor general C D Deshmukh थे। आरबीआई की स्थापना जो है एक अप्रैल 1935 को किया गया था। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखेंगे, वह विद्यार्थी जिसने रुपया का साइन डिजाइन किया था वह कहाँ पढ़ता था? तो वह जो है आईटीआई बॉम्बे का छात्र थे, उनका नाम जो है डी उदय कुमार था, डी उदय कुमार, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह देखेंगे, यह कार्बन कर घोषित करने वाला प्रथम देश है। तो कार्बन कर घोषित करने वाला प्रथम देश जो है फिनलैंड है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखेंगे, कीवी चिड़िया कहाँ पाई जाती है? तो कीवी चिड़िया जो है न्यूजीलैंड में पाई जाती है। वही बात करें सबसे छोटा पक्षी जो है हमिंग बर्ड होता है। और अगला पॉइंट देखते हैं, विश्व का सबसे बड़ा चिड़ियाघर जो है क्रूज नेशनल पार्क जो है वह दक्षिण अफ्रीका में है। क्वेश्चन नंबर बीस देखेंगे, ब्राज़ील की मुद्रा क्या है? तो ब्राज़ील की मुद्रा जो है रियल होता है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखेंगे, कौन महलों का शहर कहलाता है? तो महलों का शहर जो है कोलकाता को बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर बाईस देखेंगे, किसे अच्छे समय का राजा कहा जाता है? तो यह जो है विजय माल्या को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर तेईस देखेंगे, यह मुंबई की प्रथम परखनली शिशु थी और 2016 में इन्होंने एक शिशु को जन्म दिया था। इसका आंसर जो है हर्षा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, इंडियन एयरलाइंस की प्रथम महिला पायलट कौन बनी? तो इंडियन एयरलाइंस की पहली महिला पायलट जो है दुर्गा बनर्जी बनी थी। यहाँ दुर्गा बनर्जी दिया हुआ है, तो ध्यान दीजिएगा थोड़ा इस क्वेश्चन पे।
क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखेंगे, किसे महामना कहा जाता है? तो महामना जो है पंडित मदन मोहन मालवीय जी को कहा जाता है। पंडित मदन मोहन मालवीय ने उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में हिंदू महासभा की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखेंगे, प्रथम भारतीय भारतीय अभिनेत्री कौन थी जिन्होंने दादा साहेब फाल्के पुरस्कार प्रदान किया गया था? तो ये हैं देविका रानी रोरिक, जिन्हें उन्नीस सौ उनहत्तर में उन्नीस सौ उनहत्तर में जो है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखेंगे, यह हिंदी साहित्य के एक प्रसिद्ध आलोचक थे। तो नामवर सिंह यह जो है हिंदी साहित्य के एक प्रसिद्ध आलोचक थे। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखेंगे, पद्मावत के लेखक कौन है? तो पद्मावत के लेखक जो है मलिक मोहम्मद जायसी हैं। पंद्रह सौ इकतालीस ईस्वी में शेरशाह के काल में मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा जो है पंद्रह सौ इकतालीस में मध्य शेरशाह के काल में मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा पद्मावत पुस्तक लिखी गई थी। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखेंगे, गेम ऑफ थ्रोन के लेखक हैं। तो गेम ऑफ थ्रोन के लेखक जो है जॉन मार्टिन हैं। क्वेश्चन नंबर तीस देखेंगे, इंडिया इंडिया आफ्टर गांधी के लेखक हैं। तो इंडिया आफ्टर गांधी के लेखक रामचंद्र गुहा हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस देखेंगे, किस भारतीय क्रांतिकारी के जेल का कमरा जो है अब एक पर्यटक स्थल बन गया है? तो यह जो है हमारे महानुभाव बी डी सावरकर जी हैं, जिनका जेल का कमरा को जो है अब एक पर्यटक स्थल बना दिया गया है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, किसने ईमेल के लिए एक चिन्ह चुना था? तो यह जो है रे टॉमलिंसन है। रे टॉमलिंसन जो है ईमेल के जनक कहे जाते हैं। उसी प्रकार डब्ल्यू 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 के आविष्कार जो है टिम बर्नर्स-ली ने किया था। आईसी चिप का आविष्कार, आईसी चिप का आविष्कार जो है जे एस किल्बी ने किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक और है, उसमें पॉइंट नोट कीजिएगा। माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन की स्थापना जो है उन्नीस सौ पचहत्तर में बिल गेट्स और पॉल एलन ने किया था। यह क्वेश्चन जो है जीडीसी एग्जाम में भी पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर तैंतीस देखेंगे, किस बैंक ने अपने कर्मचारियों को घर से बैंक के सर्विस अभिगम करने की इजाज़त दी है? तो यह जो है आईसीआईसी बैंक है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखेंगे, यह लेखक लेखिका जन्म बिहार में हुआ। तो फणीश्वर नाथ रेणु, इनका जन्म जो है चार मार्च उन्नीस सौ इक्कीस फणीश्वर नाथ रेणु का जन्म फॉरबिसगंज के पास औराही हिंगना गांव में हुआ था। भारत का प्रथम आंचलिक उपन्यास महिला आंचल के यह लेखक हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखेंगे, बिस्मिल्लाह खां किस साज के बजाने के लिए प्रसिद्ध हैं? तो बिस्मिल्लाह खां जो है शहनाई वाद्य यंत्र से संबंधित हैं। बिस्मिल्लाह खां को दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार एक में लता लता मंगेशकर के साथ जो है भारत रत्न दिया गया था। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखेंगे, नोट कीजिए यहाँ दो हज़ार एक में भारत रत्न दिया गया था। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखेंगे, यह गायन शैली नवाब वाजिद अली शाह के दरबार में शुरू किया गया था। तो यह जो है एक ठुमरी गायन था।
जो नवाब वाजिद अली शाह के दरबार में से शुरू हुआ था। क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखेंगे, स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो स्वराज पार्टी की स्थापना जो है मोतीलाल नेहरू के द्वारा जो है किया गया था 1923 में। डेट नोट कीजिएगा, 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना जो है इलाहाबाद से प्रारंभ किया गया था। और ये भी क्वेश्चन जो है अभी जीडीसी में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर अड़तीस देखेंगे, यह लेखक लेखिका अंग्रेजी के बजाय इटालियन में लिखते थे। तो झुम्पा लहरी एक लेखक लेखिका थे जो अंग्रेजी के बजाय जो है इटालियन में लिखते थे। उसी प्रकार विक्रम सेठ जो हैं इनके दो तीन पुस्तकें हैं, जिसमें एक प्रसिद्ध पुस्तक ए सुटेबल बॉय, दूसरा गोल्डन गेट और तीसरा टू लाइफ जो है। उसी प्रकार अरुंधति राय की कुछ पुस्तकें हैं, जिसमें एक महत्वपूर्ण है the God of small things, इनके लेखक जो हैं अरुंधति राय हैं। क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, इनकी आत्मकथा है the test of my life, तो यह जो है युवराज सिंह की आत्मकथा है। युवराज सिंह को कैंसर हो गया था। क्वेश्चन नंबर चालीस, अमर्त्य सेन को इसके लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया है। अर्थशास्त्र के लिए जो है नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ अंठानवे में जो है अमर्त्य सेन को दिया गया था। क्वेश्चन नंबर इकतालीस देखेंगे, छऊ बिहार के अतिरिक्त किस राज्य का लोक नृत्य है? तो छऊ जो है बिहार के अतिरिक्त पश्चिम बंगाल का लोक नृत्य है। क्वेश्चन नंबर बयालीस देखेंगे, भारतीय संविधान का कौन सा भाग राज्य के लिए नीति निर्देशक करने वाले तत्वों का उल्लेख करती है? तो इसमें भाग चार जो है नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख करते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस देखेंगे, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची भाषाओं का उल्लेख करती है? तो भाग जो है इसमें अनुसूची आठ है जिसमें भाषाओं का उल्लेख किया जाता है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कितने वर्ष तक राष्ट्रपति रहे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है बारह वर्षों तक भारत के राष्ट्रपति रहे, जो 26 जनवरी 1950 से लेकर के उन्नीस सौ बासठ तक थे। 1950 से उन्नीस सौ बासठ तक थे। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस देखेंगे, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति द्वारा चुनाव पद्धति का स्रोत किस देश का संविधान है से लिया गया है? तो यह जो है आयरलैंड से लिया गया है। क्वेश्चन नंबर छियालीस देखेंगे, लोकसभा कितने सदस्य राष्ट्रपति मनोनीत करता है? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई भी है, इस पर आप ध्यान दीजिएगा कि लोकसभा के कितने सदस्य राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं। तो यह जो है पहले दो सदस्य मनोनीत करते थे, लेकिन वर्तमान में एक सौ चारवां संविधान संशोधन के तहत एक सौ चारवां संविधान संशोधन के तहत एक्ट जो है 2019 में जो है भारतीय लोकसभा में प्रतिनिधि के लिए कोई उल्लेखनीय नहीं है। इस प्रकार आंग्लेय भारतीय को दो सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार अब जो है राष्ट्रपति से को नहीं है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस देखेंगे, किसने सरकार को 1950 में सर्वोदय योजना प्रस्तुत किया था? तो सर्वोदय योजना जो है जयप्रकाश नारायण ने 1950 में, डेट नोट करते जाइएगा, 1950 ईस्वी में सरकार को सर्वोदय योजना जो है प्रस्तुत किया था। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखेंगे, यह भारत के साथ सबसे कम स्थलीय सीमा बांटती है। तो म्यांमार जो है भारत के साथ जो है सबसे कम स्थलीय सीमा बांटती है। क्वेश्चन नंबर उनचास देखेंगे, कर्क रेखा, इसमें नोट कीजिएगा कि बांग्लादेश जो है भारत के साथ सबसे ज़्यादा सीमा बनाती है, उसके बाद दूसरे स्थान पे चीन है और तीसरे स्थान पे पाकिस्तान है। बांग्लादेश पहले स्थान पे है, चीन दूसरे स्थान पे है, पाकिस्तान तीसरे स्थान पे है और म्यांमार जो है पाँचवें स्थान पे है, जबकि चौथा स्थान पे जो है नेपाल है। चौथा स्थान पे क्या है? नेपाल है। तो ये कुछ मुख्य पॉइंट थे, इसे याद कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर उनचास है, कर्क रेखा किस राज्य के मध्य से नहीं गुजरती है? तो यह बिहार से नहीं गुजरती है। इसके लिए एक ट्रिक भी आता है, मित्र पर गमछा झार, ये आप लोग भली भांति जानते होंगे। क्वेश्चन नंबर पचास देखेंगे, ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में क्या कहलाती है? तो ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में जो है जमुना के नाम से जाना जाता है। वही बात करें कि गंगा को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है। जो गंगा नदी है, गंगा नदी, उसको बांग्लादेश में जो है पद्मा के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन देखेंगे, बीकर मूलतः होते हैं, तो बीकर मूलतः प्रोटीन होते हैं। क्वेश्चन नंबर बावन, मायोपिया के रोगी को किसके निवारण के लिए चाहिए? तो मायोपिया के जो रोगी हैं उनको निवारण के लिए अवतल लेंस की ज़रूरत पड़ती है। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, सापेक्ष आर्द्रता किस यंत्र से मापी जाती है? तो सापेक्ष आर्द्रता जो है हाइग्रोमीटर के द्वारा मापी जाती है। क्वेश्चन नंबर चौवन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर चौवन है, किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है? बैंगनी रंग का जो है तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है। वही सबसे ज़्यादा तरंग दैर्ध्य की बात करें तो लाल रंग का तरंग दैर्ध्य जो है सबसे ज़्यादा होता है। कार्य का मात्रक क्या है? तो कार्य का मात्रक जूल होता है। क्वेश्चन नंबर छप्पन देखेंगे, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो प्रकाश वर्ष जो है दूरी की इकाई है। क्वेश्चन नंबर संतावन देखेंगे, कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है? तो ध्वनि जो है विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है। क्वेश्चन नंबर अंठावन, प्लांक नियतांक का मान जूल सेकंड में है, तो यह जो है छः पॉइंट छः थ्री गुने दस के पावर माइनस चौंतीस। क्वेश्चन नंबर उनसठ देखेंगे, हल्दी पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? तो हल्दी जो है तना से प्राप्त की जाती है। क्वेश्चन नंबर साठ देखेंगे, श्वेत रक्त कणिका कितने प्रकार की होती है? तो श्वेत रक्त कणिका जो है मुख्यतः पाँच प्रकार की होती है। डब्ल्यूबीसी को जो है ल्यूकोसाइट के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर इकसठ देखेंगे, लसिका किस में उपस्थित होती है? तो लसिका संवहन ऊतक में जो है कि उपस्थित होती है। क्वेश्चन नंबर बासठ देखेंगे, पीलिया रोग रुधिर में निम्न की मात्रा बढ़ने से होता है। तो पीलिया रोग जो है रुधिर में बलीरुबिन, बलीरुबिन की मात्रा बढ़ने से होती है। पीलिया रोग को हेपेटाइटिस बी के नाम से भी जाना जाता है। और पीलिया रोग जो है यकृत को प्रभावित करता है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ देखेंगे, कौन सबसे बड़ी ग्रंथि है? सबसे बड़ी ग्रंथि जो है यकृत है। यकृत का वजन जो है 1.5 से 2 केजी तक होता है। यकृत जो है पित्त से स्रावित किया जाता है। क्वेश्चन नंबर चौंसठ देखेंगे, यह सैंगविवोरस होते हैं। तो मच्छर जो है सैंगविवोरस होते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंसठ देखेंगे, मच्छर जो है, एक चीज़ और नोट कीजिएगा कि मच्छर जो है, मच्छर कॉकरोच ये संघ जो है आर्थ्रोपोडा के जीव हैं। क्वेश्चन नंबर पैंसठ देखेंगे, कौन मास्टर ग्रंथि कहलाती है? तो पीयूष ग्रंथि को जो है मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। पीयूष ग्रंथि का भार लगभग 0.6 ग्राम होता है। पीयूष ग्रंथि का भार कितना होता है? लगभग 0.6 ग्राम होता है। क्वेश्चन नंबर छियासठ देखेंगे, यह विटामिन टेकोफेरोल होता है। तो विटामिन ई को जो है टेकोफेरोल कहा जाता है। उसी प्रकार विटामिन ए को रेटिनॉल कहा जाता है। विटामिन बी वन को थायमिन कहा जाता है। विटामिन डी को कैल्सीफेरोल कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सड़सठ देखेंगे, यह अपनी सामाजिक व्यवस्था के लिए प्रसिद्ध है। तो मधुमक्खी जो है समाज में रहती है। ये पहले इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाता था। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, नाइलॉन में इसके एकलकों के मध्य इस प्रकार बंद हैं जिसे कहा जाता है, तो जिसे जो है एमाइड कहा जाता है, एमाइड बंध कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर देखेंगे, इस ग्रह के वायुमंडल में प्रचुर मात्रा में एच टू होता है। तो वह ग्रह जो है शनि है, जिसके वायुमंडल में प्रचुर मात्रा में एच टू पाया जाता है। शनि ग्रह पर हाइड्रोजन और हीलियम मुख्य गैस हैं। इसके अतिरिक्त अमोनिया, मीथेन आदि भी पाए जाते हैं। शनि ग्रह के चारों ओर वलय पाया जाता है। शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह जो है टाइटन है। क्वेश्चन नंबर सत्तर देखेंगे, पृथ्वी की सतह का कितना प्रतिशत सागरों से ढका है? तो सभी लोग जानते हैं कि सत्तर परसेंट जो है सागर से ढका हुआ है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, दुनिया का सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? तो दुनिया का सबसे शुष्क स्थान बास्टॉक है। क्वेश्चन नंबर बहत्तर देखेंगे, कौन सी जो धारा है वह गर्म धारा है? तो सभी लोग जानते हैं कि गल्फ स्ट्रीम जो है एक गर्म धारा है। वही हम्बोल्ट जो है एक ठंडी जल धारा है। हम्बोल्ट जल धारा जो है प्रशांत महासागर की ठंडी जल धारा है। हम्बोल्ट जल धारा को पेरुवियन की जलधारा भी कहा जाता है। तो आज का सेशन यहीं समाप्त करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो सबसे पहले इसे शेयर करें, बाद में चैनल को सब्सक्राइब करें अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, और बेल आइकन पर ज़रूर दबाएं और लाइक ठोकें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।